हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे लेमार्कवाद, daarwinwaad, jaati udbhava और मानवीय उत्क्रांति के बारे में। चार्ल्स डार्विन ने विविध प्रदेशों के वनस्पति तथा प्राणियों के असंख्य नमूने इकट्ठा किए और उसके निरीक्षण के आधार पर प्राकृतिक चयन का सिद्धांत प्रसिद्ध किया। इस सिद्धांत में उन्होंने ये कहा कि जो सक्षम होता है वही अपने अस्तित्व को बनाए रखता है। डार्विन ने इसके लिए ओरिजिन ऑफ स्पीसीज यह पुस्तक भी प्रसिद्ध की। स्पष्टीकरण देते हुए डार्विन ने कहा है, सभी सजीव असंख्य मात्रा में पुनरुत्पादन करते हैं। यह सभी सजीव एक दूसरे से प्रतियोगिता करते हैं। इस प्रतियोगिता में जीतने के लिए जो सजीव आवश्यक गुणधर्म दर्शाता है वही जीवित रहता है। परंतु प्राकृतिक चयन भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रकृति में केवल अनुकूल सजीव ही नई प्रजाति का निर्माण करते हैं। उन्होंने प्रतिपादित किया कि सजीवों की सभी प्रजातियां एक समान पूर्वजों से क्रमशः एक हजारों वर्षों के कालखंड में विकसित हुई हैं। इस विकास के लिए प्राकृतिक चयन का सिद्धांत जिम्मेदार है। अगला है लेमार्कवाद, जिसे इंद्रियों का उपयोग या अनुपयोग का सिद्धांत भी कहते हैं। इन्होंने कहा, उत्क्रांति होते समय सजीवों के शरीर रचना में परिवर्तन होता है और यह परिवर्तन उस सजीव द्वारा किए गए प्रयत्न अथवा किए गए आलस पर निर्भर होता है। फ्रांसीसी वैज्ञानिक जीव बैप्टिस्ट डी लेमार्क ने जैव विकास की प्रक्रिया संबंध में पहला तर्कसंगत सिद्धांत प्रस्तुत किया था। लेमार्क ने फिलोसॉफी जूलॉजिक नामक पुस्तक लिखी जो 1809 में प्रकाशित हुई। लेमार्कवाद को उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत भी कहा जाता है। यह सिद्धांत निम्न अवधारणाओं पर आधारित है। वातावरण के प्रभाव या अंगों के कम अथवा अधिक उपयोग से जो परिवर्तन शरीर में हो जाते हैं उन्हें उपार्जित लक्षण कहते हैं। ये लक्षण अगली पीढ़ी में चले जाते हैं, अर्थात उपार्जित लक्षणों की वंशागति होती है। पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों का समावेश होता रहता है और अंत में नई प्रजाति बन जाती है। अपने सिद्धांत को प्रमाणित करने के लिए लेमार्क ने अनेक उदाहरण प्रस्तुत किए, जिनमें से निम्नलिखित प्रमुख हैं। पहला, जिराफ की लंबी गर्दन। लेमार्क के अनुसार अफ्रीका के वनों में पाए जाने वाले जिराफ लाखों वर्षों पूर्व एक साधारण हिरण के समान जंतु था।
उस समय वहाँ घास का हरा भरा मैदान था। बाद में मरुस्थलीय वातावरण के बदले प्रभाव एवं अन्य वातावरणीय कारणों से वहाँ घास की कमी हो गई, जिससे फलस्वरूप जिराफ को पेड़ों की पत्तियों पर निर्भर होना पड़ा। भोजन के लिए जिराफ को अगली टांगों को अधिक ऊंचा रखते हुए गर्दन को निरंतर ऊपर खींचना पड़ता था। जिराफ ने पेड़ों की पत्तियों तक पहुंचने के लिए अगली टांगें और गर्दन लंबी होती गई और पीढ़ी दर पीढ़ी वंशागत होकर वर्तमान जाति का स्थायी लक्षण बन गया। दूसरा उदाहरण, सर्पों में पैर का न होना। लेमार्क के अनुसार प्रारंभिक काल में सर्पों के पैर होते थे, किंतु भूमिगत जीवन जीने के लिए, बिलों में घुसने के लिए पैर बाधक होते थे एवं पैरों का उपयोग न के बराबर होता था। अतः धीरे धीरे ये छोटे होकर अंत में विलुप्त हो गए। तीसरा, जलीय पक्षियों में जलयुक्त पाद। बत्तखों तथा दूसरे जलीय पक्षियों में पानी में तैरने के लिए इन पादों की उंगलियों के बीच की त्वचा तनी रहती थी, जिसके कारण जाल युक्त पादों का निर्माण हुआ। चौथा, कर्णपल्लव की पेशियां। खरगोश, गाय, हाथी, कुत्ते आदि में कर्णपल्लव पेशियां अधिक विकसित होती हैं, क्योंकि ये जंतु इनका अधिक उपयोग करते हैं, किंतु मनुष्य में यह इसका उपयोग नहीं करने के कारण धीरे धीरे विलुप्त हो चला है। जीवों के शरीर तथा अंगों के आकार में वृद्धि होने की प्रवृत्ति पाई जाती है। वातावरण में होने वाले परिवर्तनों के प्रभाव से जीवों की शारीरिक संरचना में परिवर्तन होता रहता है एवं शरीर के अंगों का विकास होता है। जंतु जिन अंगों का उपयोग करते हैं वे अंग अधिक विकसित हो जाते हैं तथा जिन अंगों को कम उपयोग होता है वह नष्ट होने लगते हैं एवं अंत में विलुप्त हो जाते हैं। आगे है लेमार्कवाद की आलोचना। लेमार्कवाद का कई वैज्ञानिकों ने खंडन किया तथा प्रयोगों व उदाहरणों से यह सिद्ध कर दिया कि उपार्जित लक्षणों की पीढ़ी दर पीढ़ी वंशागति नहीं होती और न ही उन अंगों का अधिक विकास होता है। कुवियर तथा वीजमान लेमार्कवाद के सबसे बड़े आलोचक थे। लेमार्कवाद की आलोचना में वैज्ञानिकों ने निम्न प्रयोग तथा उदाहरण प्रस्तुत किए। जर्मन वैज्ञानिक वीजमान ने 20-22 पीढ़ियों तक नवजात चूहों की पूंछ काटी, फिर भी नई संतानों में पूंछ समाप्त नहीं हुई तथा न ही इसकी लंबाई कम हुई। उन व्यक्तियों में जो निरंतर पढ़ने लिखने में अपनी आंखों का उपयोग करते हैं, आंखें जल्दी कमजोर हो जाती हैं, जबकि लेमार्कवाद के अनुसार इनकी आंखें और अधिक बड़ी एवं सुविकसित हो जानी चाहिए थीं। सदियों से भारतीय नारियों में नाक व कान छिदवाने की प्रथा चली आ रही है, लेकिन यह लक्षण वंशागत नहीं हुआ है। लुहार व पहलवान द्वारा जीवन काल में अर्जित की गई मजबूत मांसपेशियां उनके पुत्रों में वंशागत नहीं होती हैं। इस प्रकार से विशिष्ट स्वरूप के प्रयत्नों से शरीर अंगों का विकास अथवा प्रयत्न न करने के कारण धीरे धीरे नष्ट होना मान्य हुआ, परंतु उसका पीढ़ी दर पीढ़ी संक्रमण अमान्य हुआ, क्योंकि स्वयं में लाए गए परिवर्तन नई पीढ़ी को नहीं दिए जाते।
इसकी बार बार जांच की गई और लेमार्क द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत गलत साबित हुआ। दोस्तों, हमारा अगला टॉपिक है जाति उद्भव। पूर्व जाति से नई जाति का निर्माण ही जाति उद्भव कहलाता है। वर्तमान स्पीशीज का परिवर्तनशील पर्यावरण में जीवित रहना आवश्यक है, क्योंकि यह नई जाति का उद्भव करते हैं। इन जातियों के सदस्यों को जीवित रहने के लिए कुछ बाहरी लक्षणों में परिवर्तन करना पड़ता है। जाति उद्भव के कारण। पहला कारण है अनुवांशिक विचलन। किसी एक जाति की उत्तरोत्तर पीढ़ियों में सापेक्ष जीन्स की बारंबारता में अचानक परिवर्तन का होना ही अनुवांशिक विचलन कहलाता है। उत्तरोत्तर पीढ़ियों में सापेक्ष जीन्स की बारंबारता में अचानक परिवर्तन का कारण गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन, डीएनए में परिवर्तन होता है। दूसरा कारण है प्राकृतिक वर्ण। कोई जीव अपने पर्यावरण के प्रति बहुत अच्छे तरीके से अनुकूलित होते हैं। यह जीव बहुत अधिक संतान को उत्पन्न करते हैं और और अपनी उत्तरजीविता को बनाए रखने के प्राकृतिक वर्ण के द्वारा उत्पन्न संतति में विभिन्नताएं होती हैं। और यदि विभिन्नताएं अपनी मूल गुणों से बहुत अधिक हों तो जीव जीन्स में बहुत अधिक परिवर्तन होता है और जीव जो उत्पन्न होता है वह बहुत अधिक भिन्न होता है और नई जाति का उद्भव होता है। यदि गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन बहुत अधिक हो तो डीएनए में परिवर्तन भी पर्याप्त होता है। और उन दोनों स्पीसीज के सदस्यों की जनन कोशिकाएं संलयन करने में असमर्थ होती हैं, जिसके कारण नई जाति का उद्भव होता है। तीसरा कारण है भौगोलिक पृथक्करण। भौगोलिक आकृति जैसे कि नदी, पहाड़ आदि जो कि एक जाति के सदस्यों के बीच जीन्स के प्रवाह को रोकते हैं, जिसके कारण किसी एक जाति के जीव अलग-अलग होकर दो जाति का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रम को भौगोलिक पृथक्करण कहते हैं। लैंगिक जनन करने वाले जीवों में भौगोलिक पृथक्करण के कारण ही जाति उद्भव होता है। एक प्रमुख कारण है स्थानीय समष्टि में विभिन्नता। जब कोई उपसमष्टि भौगोलिक पृथक्करण के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान में चला जाता है, अर्थात अप्रवास करता है, वह नए स्थान को अपने आवास बना लेता है और उस निवास के किसी उपसमष्टि के साथ जनन करता है, जिसके कारण जीन का प्रवाह होता है और उससे एक नई जाति का उद्भव होता है। हमारा अगला टॉपिक है मानवीय उत्क्रांति। उत्क्रांति के कारण अत्यंत सरल एक कोशिकीय सजीव से लेकर आज तक ज्ञात सभी जैव विविधताओं का सृजन हुआ दिखाई देता है। करीब करीब सात करोड़ वर्ष पूर्व जब अंतिम डायनासोर का विनाश हुआ, तब बंदर जैसे दिखने वाले प्राणी उनसे भी अधिक प्राचीन ऐसे थोड़े बहुत लेम्यूर के जैसे दिखने वाले प्राणियों से विकसित हुए होंगे। चार करोड़ वर्ष पूर्व अफ्रीका के इस बंदर जैसे प्राणियों की पूंछ नष्ट हुई, उनके मस्तिष्क का आकार बड़ा होकर उनका विकास हुआ, हाथों के पंजों में सुधार हुआ तथा वे एप जैसे प्राणी बने।
कालांतर में यह एप जैसे प्राणी दक्षिण तथा आग्नेय एशिया में पहुँचे तथा अंत में गिबन तथा औरंगउटान में उनका रूपांतरण हुआ। शेष एप जैसे प्राणी अफ्रीका में ही स्थायी हुए तथा लगभग ढाई करोड़ वर्ष पूर्व उनसे चिंपांजी तथा गोरिल्ला का उदय हुआ। लगभग दो करोड़ वर्ष पूर्व एप की कुछ जातियों का विकास भिन्न रूप में होता गया। अन्न ग्रहण करने के लिए तथा अन्य कार्यों के लिए हाथों का अधिक उपयोग होने लगा। शुष्क होने वाले वातावरण के कारण जब जंगल नष्ट होने लगे, तब ये एप पेड़ों से उतरकर नीचे आए। उनके कमर की हड्डियों का विकास इस तरह हुआ कि वो घास वाले प्रदेशों में खड़े रहने लगे। तब उनके हाथ किसी भी उपयोग के लिए स्वतंत्र हुए। ये हाथों का उपयोग करने वाले, सीधा खड़ा रहने वाले पहले मानव सदृश प्राणी लगभग दो करोड़ वर्ष पूर्व अस्तित्व में आए। मानव सदृश प्राणियों की सबसे पहले अभिलिखित हमारे पास है जो पूर्व अफ्रीका के रामापिथेकस एप की है। आगे चलकर यह एप आकार में बड़ा हुआ तथा अधिक बुद्धिमान हुआ। करीब 40 लाख वर्ष पूर्व दक्षिण अफ्रीका के एप का विकास हुआ। करीब 20 लाख वर्ष पूर्व इस मानव सदृश प्राणी की रचना मानव इस प्रजाति के सदस्य जैसे अपने करीबी जैसे दिखाई देने लगी। इस तरह से कुशल मानव तैयार हुआ। करीब 15 लाख वर्ष पूर्व सीधे चलने वाले मानव का विकास हुआ। उनका एशिया खंड के चीन तथा इंडोनेशिया इस भाग तक अधिवास रहा था। करीब करीब एक लाख वर्ष तक सीधे चलने वाले मनुष्य का मस्तिष्क बड़ा होने की दिशा में उनका विकास होते रहा तथा उसने अग्नि के उपयोग को खोज निकाला। करीब पचास हजार वर्ष पूर्व के मानव का मस्तिष्क लगभग पूर्णतः विकसित हो चुका था और बुद्धिमान मानव होमोसेपियन इस वर्ग का सदस्य मानने योग्य हो चुका था। निएंडरथल मानव यह बुद्धिमान मानव इस वर्ग का पहला उदाहरण माना गया है। करीब पचास हजार वर्ष पूर्व क्रो मैग्नन मानव अस्तित्व में आया तथा उसके बाद यह विकास पहले की अपेक्षा तीव्र गति से होता गया। करीब दस हजार वर्ष पूर्व बुद्धिमान मानव खेती करने लगा, जानवरों के झुंड पालने लगा, उन्होंने बस्तियों का निर्माण किया, फिर संस्कृति का विकास हुआ। करीब पाँच हजार वर्ष पूर्व लिखने की कला का आविष्कार हुआ तथा इतिहास की शुरुआत हुई। करीब 400 वर्ष पूर्व आधुनिक विज्ञान का उदय हुआ तथा 200 साल पूर्व औद्योगिक समाज की शुरुआत हुई। अभी हम यहाँ तक आए हैं, फिर भी आज तक मानव वंश के उद्गम के विवरण की खोज जारी है।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नए पार्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।